हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रतिमा जबलपुर से। बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। और आज का जो वीडियो है दोस्तों, वो एक इंडोर प्लांट जिसका नाम है Aglaonema, उस पर बना रही हूँ। और ये जो प्लांट होता है ये इंडोर प्लांट होता है और बहुत कम रोशनी वाली जगह में अच्छे से रह पाता है। इसकी कई वैरायटी होती हैं दोस्तों, और कम रोशनी कहें तो अच्छी रोशनी में भी रह लेता है, यानी कि फ्लोरोसेंट कह सकते हैं, फ्लोरोसेंट भी कह सकते हैं, ऐसी जगह पे भी अच्छे से रह लेता है। इसलिए आपने अक्सर देखा होगा इसको लोग अपने ऑफिस में और बड़े-बड़े होटल्स में इसको रख के उस जगह को सुंदर बनाते हैं। और दोस्तों इसकी कई प्रजाति पाई जाती हैं और इसकी जो खासियत ये है कि ये आप इसको डेढ़ साल तक अगर इंडोर रखें या ऑफिस में या घर में रखें तो भी ये आराम से रह लेता है। और इसकी जो ग्रोथ होती है दोस्तों, बहुत धीरे धीरे ये बढ़ता है। और ये जो आप देख रहे हैं ये दूसरी वैरायटी Aglaonema की, ग्रीन कलर में ऑफ वाइट कलर के प्रिंट इसमें देख रहे हैं आप, बेहद खूबसूरत होता है ये भी। और इसके लिए दोस्तों अगर हम इसकी ग्रोथ अच्छी चाहते हैं तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि इसको हम सुबह की जो धूप होती है वो धूप इसको मिले और शाम की जो दिन की धूप होती है वो इसको ना मिले। ऐसी जगह पे रखें जहाँ पर कि या तो मॉर्निंग वाली जो लाइट होती है वो इसको आए, या ऐसी खिड़की हो इंडोर रख रहे हैं, और शाम की जो धूप होती है वो मिले। इन दो जगह में दो दिशाओं की जो खिड़कियाँ होती हैं, मतलब पूर्व और पश्चिम, ऐसी जगह पे रखें कि हम जब खिड़की खोलें तो उस समय उसको इसकी धूप मिले, तो इसकी ग्रोथ जो होती है वो बहुत अच्छी होती है। और दक्षिण दिशा या साउथ साइड की जो खिड़की होती है वहाँ इसको रखने से इसका जो ग्रोथ है वो नहीं अच्छा होता, क्योंकि वहाँ तेज़ धूप आती है, तो ऐसी जगह पे इसको ना रखें। इस चीज़ का इसको इसकी ग्रोथ के लिए ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों इसकी कई वैरायटी आती हैं, मेरे पास तो पांच तरह के ही हैं। एक आपने पहले देखा वो रेड कलर का लिपस्टिक Aglaonema के नाम से जाना जाता है, ये दूसरी वैरायटी है। और दोस्तों इसको, इसमें जो हमें खाद वगैरह देना है, कोई ऐसी विशेष खाद देने की ज़रूरत नहीं होती। अपन कोई भी खाद डाल सकते हैं, गोबर की खाद दे सकते हैं, पत्तियों की खाद दे सकते हैं, गार्डन मिक्सचर भी डाल सकते हैं, किचन वेस्ट भी डाल सकते हैं, बोन मिल है तो बोन मिल भी डाल सकते हैं, कोई भी खाद डाल सकते हैं। और बीच-बीच में इसकी जो सूखी पत्तियां होती हैं उसको हमें निकाल देना चाहिए और इसको थोड़ा साफ़ सूफ करते रहना चाहिए, तो इसका जो ग्रोथ है वो अच्छा होता है। और खाद जो है इसको हम बहुत ज़्यादा खाद डालने की भी ज़रूरत नहीं है।
साठ से नब्बे दिन का जो गैप रख के, मतलब तीन महीने, दो से तीन महीने के बीच में हम इसमें खाद डाल सकते हैं। और जो सर्दियों का मौसम होता है दोस्तों, वो इसके लिए अच्छा नहीं होता इसकी ग्रोथ के लिए। ये गर्मियों में अच्छे से पनपता है, लेकिन तेज़ धूप में भी इसको नहीं रखना चाहिए। दिशा का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और 59 डिग्री के आसपास जो इसका तापमान इसको पसंद करता है। और ये एक और वैरायटी है दोस्तों, देखिए Aglaonema की, इसमें ग्रीन कलर के ऐसे लाइन लाइन सी हैं, बहुत सुंदर। और जो इसकी जो पत्ती के बाद जो टहनी वाला एरिया होता है वो बेबी पिंक कलर का बहुत सुंदर लगता है देखने में, ऐसा लगता है जैसे रबर का प्लांट हो। इसको भी हम इंडोर रख सकते हैं, बशर्ते दिशा का ध्यान रखें। बहुत सारी वैरायटी आती हैं इसमें दोस्तों। आप इसको अपने गार्डन में लगा करके, अपने घर में रख करके अपने गार्डन, घर और पोर्च और ऑफिस को सुंदर बना सकते हैं। यदि आपके पास में कोई गार्डन में फ्लावर नहीं है तो ये उस जगह को भी, मतलब उस कमी को पूरा कर देता है। फ्लावर की जगह आप इसको रख सकते हैं, ग्रीनरी के लिए तो है ही बहुत सुंदर। और इसमें जो वैरायटीज़ पाई जाती हैं उससे आप फ्लावर की कमी भी पूरी कर सकते हैं। जैसे अभी आपने शुरू में लिपस्टिक Aglaonema देखा, जो रेड कलर की पत्तियां थीं, उसको रख के आप फ्लावर की कमी को भी दूर कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस भी नहीं मांगता ये। बस इसको धूप का ध्यान रखना पड़ता है कि ज़्यादा तेज़ धूप ना हो, और पानी भी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। एक वैरायटी और है दोस्तों, ये देखिए, इसमें ग्रीन में येलो कलर के प्रिंट टाइप के हैं, ये भी बड़ा सुंदर दिखता है देखने में। इन सबको मैंने ऐसी जगह पर रखा हुआ है जहाँ पर कि या तो मॉर्निंग की इसको धूप मिलती है या इवनिंग की, और बहुत हल्की, बहुत तेज़ धूप भी उस एरिया में नहीं आती, छन करके आती है, तो इनकी ग्रोथ बड़ी अच्छी देखने को मिलती है। आप देख रहे हैं, आप इसको लगा करके अपने गार्डन को और अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं। इसकी कटिंग भी लग जाती है दोस्तों, बड़े आराम से लग जाता है। बस ज़्यादा पानी देंगे तो सड़ने की वो रहता है, ज़्यादा पानी नहीं देना है इसमें, और ड्रेनेज भी अच्छा रखना है। कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपका Aglaonema बहुत खूबसूरत हो जाएगा। और दोस्तों, आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और शेयर भी कर दीजिए, ताकि आपको सब्सक्राइब करने से आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और लाइक और शेयर करने से मेरा उत्साहवर्धन होगा और मैं और अच्छे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी।
तो ये थी जानकारी दोस्तों, Aglaonema इंडोर प्लांट। इंडोर भी रख सकते हैं, बाहर भी रख सकते हैं, दोनों तरह से अपन इसको रख सकते हैं। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Bye bye, happy gardening.